नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं धातु एवं अधातु के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे? धातु एवं अधातु के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों वर्तमान में कुल 118 तत्व ज्ञात है। क्या ज्ञात है? कुल 118 तत्व ज्ञात है, जिनमें से 90 से अधिक तो धातुएं हैं तथा 22 अधातुएं और कुछ उपधातु है। तो इन सब के बारे में चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं धातुओं के बारे में, अर्थात धातु की परिभाषा व उसके उदाहरण देख लेते हैं। तो पदार्थ जो कठोर, चमकीले, आघातवर्धे, तन्य, ध्वनिक, ऊष्मा तथा विद्युत के सुचालक होते हैं वे धातु कहलाते हैं। धातु किसे कहते हैं? जो कठोर, चमकीला, आघातवर्धे, तन्य या ऊष्मा तथा विद्युत के सुचालक होते हुए क्या कहलाते हैं? धातु कहलाते हैं। अब इसके उदाहरण देखें तो जैसे सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, लोहा, एल्यूमिनियम, कैल्शियम, बेरियम आदि सभी क्या है? धातु है। ये किसके उदाहरण है? धातु के उदाहरण है। उसके बाद में बात करें तो धातु का उपयोग क्या होता है, किसमें उपयोग लिया जाता है धातु का, उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो दोस्तों धातुओं का उपयोग इमारतें, पुल, रेल की पटरी बनाने में, हवाई जहाज बनाने में, समुद्री जहाज बनाने में, गाड़ियों के निर्माण में, घर में उपयोग होने वाले बर्तन बनाने में या आभूषण के रूप में, मशीन के पुर्जे आदि के निर्माण में भी किसका उपयोग करते हैं? अपन धातुओं का निर्माण करते हैं। तो इसका उपयोग क्या होता है? धातु का उपयोग इमारतें, पुल, रेल की पटरी बनाने में या हवाई जहाज बनाने में, समुद्री जहाज के निर्माण में, गाड़ियों के निर्माण में, घरों में जो बर्तन होते हैं वो भी किसके बने होते हैं? धातुओं के बने होते हैं। आभूषण भी धातुओं के बने होते हैं और मशीन के पुर्जे भी धातुओं के बने होते हैं। तो इस प्रकार से धातुओं के, धातु का उपयोग किया जाता है। अब बात करते हैं कि अधातु किसे कहते हैं और इसका उदाहरण क्या है, अर्थात इसका उपयोग किस में करते हैं, उसके बारे में भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे अधातु की परिभाषा की। तो जो पदार्थ नरम, मलिन, भंगुर, ऊष्मा तथा विद्युत के कुचालक होते हैं और जो ध्वनिक नहीं होते हैं वे अधातु कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? अधातु कहलाते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर देखें तो oxygen, hydrogen, nitrogen, sulphur, phosphorus, fluorine, chlorine, bromine, iodine, ये सभी क्या है? अधातु के उदाहरण है। क्या है? अधातु के उदाहरण है। उसके बाद में बात करते हैं कि अधातु होता है उसका उपयोग किस में करते हैं, किस काम में लिया जाता है। तो यहाँ बात करें किसकी? अधातुओं के उपयोग के बारे में। तो ऑक्सीजन हमारे जीवन के लिए आवश्यक होता है, जिसे सज, सभी सजीव होते हैं वे श्वसन के रूप में अंदर लेते हैं। किसके रूप में लेते हैं? श्वसन के रूप में अंदर लेते हैं, श्वसन के समय अंदर लेते हैं ऑक्सीजन को। उसके बाद में बात करें तो नाइट्रोजन का उपयोग उर्वरकों में पौधों की वृद्धि हेतु किया जाता है। क्लोरीन का उपयोग जल शुद्धिकरण प्रक्रम में किया जाता है। आयोडीन का विलयन एंटीबायोटिक के रूप में घाव पर लगाया जाता है। तो इस प्रकार से अधातुओं के भी कई उपयोग होते हैं। उसके बाद में अगले पॉइंट पर बात करते हैं धातु और अधातु में अंतर क्या होता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि धातु और अधातु में मुख्य अंतर क्या-क्या होते हैं। तो यहाँ बात करते हैं इधर की साइड जो लिखे हैं ये क्या है, सभी धातुओं के और ये अधातुओं के गुणधर्म है। तो इस प्रकार से देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं धातु का, तो मरकरी के अतिरिक्त, अर्थात किसके अतिरिक्त, मरकरी के अतिरिक्त सभी कक्ष ताप पर ठोस रूप में होते हैं। किस रूप में होते हैं? ठोस रूप में होते हैं। तो इसके विपरीत क्या होता है, अधातु में तीनों अवस्थाओं में व्यापक ब्रोमीन एक तरल अधातु होती है। क्या होती है? ब्रोमीन एक तरल अधातु होती है। उसके बाद में बात करते हैं दूसरे नंबर पर धातुओं के बारे में, तो तन्य और आघात बढ़ते होते हैं। धातुएं क्या होती है? तन्य और आघात वर्धे होती है, जबकि अधातुएं तन्य और आघात वर्धे नहीं होती है। तो दूसरा पॉइंट क्या हो गया, धातु धातु होती है वह तो तन्य और आघात वर्धे होती है, जबकि अधातुएं आघात अधातुएं होती है वह तन्य और आघात वर्धे नहीं होती है। दूसरा कारण हो गया। तीसरे नंबर पर बात करें तो धातु धातु होती है वे ध्वनि और चमक दर्शाने वाले गुण होते हैं। धातु में क्या होते हैं? ध्वनि के और चमक दर्शाने वाले गुण होते हैं, जबकि अधातुओं में ध्वनि ध्वनि नहीं होती है और चमकहीन होती है। इसमें क्या होती है? अधातुओं में ध्वनि नहीं होती है तथा चमकहीन भी होते हैं। उसके बाद में बात करें धातुओं के बारे में, तो सामान्य उच्च घनत्व लेकिन सोडियम और पोटेशियम का घनत्व कम होता है। क्या होता है? सोडियम और पोटेशियम का घनत्व कम होता है और अधातुओं का घनत्व अपेक्षाकृत क्या होता है? कम होता है। उसके बाद में अगले पॉइंट पर बात करते हैं, तो अगला पॉइंट दे रखा है धातु ऑक्साइड क्षारीय तथा उम्यधर्मी होते हैं। क्या होते हैं? उम्यधर्मी। जबकि अधातु ये होती है वे ऑक्साइड की प्रकृति अम्लीय होती है। कैसी होती है प्रकृति? अम्लीय होती है। बात करें धातुएं तनु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर हाइड्रोजन गैस निर्मित करती है, जबकि अधातु ऑक्साइड तनु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित नहीं करती है। और जो धातु होती है वह ऑक्साइड आयनिक होती है। क्या होती है धातु? ये ऑक्साइड आयनिक होती है, जबकि अधातु ऑक्साइड सहसंयोजी होती है। क्या होती है? ऑक्साइड की सहसंयोजी होती है। उसके बाद में बात करते हैं गो धातु के भौतिक गुण क्या क्या होते हैं। धातु के भौतिक गुण के बारे में चर्चा करते हैं। तो भौतिक स्थिति होती है, धातु ये सामान्यतः ठोस तथा कठोर होती है। धातु क्या होती है? ठोस तथा कठोर होती है। प्रत्येक धातु की कठोरता अलग अलग होती है। प्रत्येक धातु की कठोरता क्या होती है? अलग अलग होती है। और धातुओं का गलनांक अधिक होता है। धातुओं का गलनांक क्या होता है? अधिक होता है। एक अपवाद दे रखा है, मरकरी को छोड़कर सारी धातुएं कमरे के ताप पर ठोस अवस्था में पाई जाती है। गैलियम और सीजियम का गलनांक बहुत कम होता है। हथेली पर रखने पर यह धातुएं पिघलने लगती है। क्या होती है? गैलियम और सीजियम का गलनांक बहुत कम होने के कारण ये हथेली पर रखने पर ये धातुएं पिघलने लगती है। जबकि क्षारीय धातु जिसमें लिथियम, सोडियम, पोटेशियम होती है, इतनी मुलायम होती है कि इनको चाकू से भी काटा जा सकता है और इनके घनत्व तथा गलनांक भी कम होते हैं।
अब बात कर लेते हैं चमक के बारे में। तो दोस्तों अपने शुद्ध रूप में धातु की सतह चमकदार होती है और धातु के इस गुणधर्म को धात्विक चमक कहते हैं। धात्विक चमक किसे कहते हैं? जो शुद्ध रूप में धातु की सतह चमकदार होती है उस धातु के इस गुण गुणधर्म को ही धात्विक चमक कहा जाता है। उसके बाद में बात करते हैं तो आघात वर्ध्यता के बारे में। तो धातुओं को पीटकर पतली चादर बनाया जा सकता है, इस गुणधर्म को आघात वर्ध्यता कहते हैं। जैसे सोना तथा चांदी सबसे आघातवर्ध्य धातु होती है। क्या होती है? सबसे आघातवर्ध्य धातु कौन सी होती है? सोना तथा चांदी। उसके बाद में बात करते हैं तन्यता के बारे में। तन्यता किसे कहते हैं, क्या होती है तन्यता? तो धातु के पतले तार के रूप में खींचने की क्षमता को तन्यता कहा जाता है। क्या करते हैं? धातु के तार को अगर अपन, जैसे ये कोई तार है और अगर इसको खींचने पर इसकी कुछ लंबाई बढ़ती है तो इस खींचने की जो ये खींचने की क्षमता है इसको ही तन्यता कहा जाता है। अर्थात ये टूटती नहीं है और थोड़ी बहुत खिंचाक आ जाती है तो उस उस क्षमता को ही क्या कहते हैं? तन्यता कहते हैं। जैसे कि सोना सबसे अधिक तन्य धातु है। एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर लंबा तार बनाया जा सकता है। एक, एक ग्राम सोने से कितना तार बनाया जा सकता है? दो किलोमीटर लंबा तार बनाया जा सकता है। उसके बाद में बात करते हैं चालकता के बारे में। तो धातुएं ऊष्मा तथा विद्युत की सुचालक होती है। धातुएं क्या होती है? ऊष्मा तथा विद्युत की सुचालक होती है। और सिल्वर तथा कॉपर अच्छे चालक होते हैं। सिल्वर तथा कॉपर क्या होते हैं? अच्छे चालक होते हैं। इसमें एक अपवाद दे रखा है, अर्थात नोट लिख के लिखना है कि लेड तथा मरकरी ऊष्मा के कुचालक होते हैं। लेड तथा मरकरी क्या होते हैं? ऊष्मा के कुचालक होते हैं। अगले पॉइंट पर बात करते हैं तो ध्वनि के बारे में। तो सामान्यतः धातुएं कठोर सतह से टकराने पर एक विशेष आवाज़ उत्पन्न करती है, अतः इन्हें ध्वनिक कहा जाता है। इनको क्या कहते हैं? ध्वनिक कहा जाता है। अब बात करते हैं अधातुओं के भौतिक गुण। तो भौतिक स्थिति कैसी होती है अधातुओं की? अधातुएं सामान्यतः या तो ठोस या फिर गैस में होती है। किसमें होती है? या तो ठोस होती है या फिर गैस होती है। और एक अपवाद दे रखा है, ब्रोमीन ऐसी अधातु है जो द्रव्य होती है। कैसी होती है? ब्रोमीन एक द्रव्य धातु अधातु होती है। उसके बाद में बात करते हैं चमक के बारे में। तो अधातुओं में चमक नहीं होती है। चमक की बात करें तो अधातुओं में कोई भी चमक नहीं होती है। उसके बाद में बात करते हैं, एक अपवाद दे रखा है, आयोडीन अधातु होते हुए भी चमकीला होता है। क्या होता है? आयोडीन अधातु होते हुए भी चमकीला होता है। अब बात करते हैं अधातुओं में आघात वर्धेता। तो अधातुएं आघात वर्धे नहीं होती है, अधातुएं भंगुर होती है, अतः इन्हें पीटने पर ये टूट जाती है। पीटने पर क्या हो जाती है? टूट जाती है। जबकि धातुएं क्या होती है? टूटती नहीं है, अर्थात उनको पीटने पर वो थोड़ी बहुत जैसे चादर के रूप में या लंबाई के रूप में हो जाती है, जबकि ये क्या हो जाती है, आघातवर्धे ये टूट जाती है। अधातु क्या हो जाती है, टूट जाती है, जबकि धातु ये टूटती नहीं है। अगले पॉइंट पर बात करते हैं तन्यता के बारे में। तो आग अधातु ये तन्य नहीं होती है, अर्थात इनमें कोई भी तन्यता का गुणधर्म नहीं पाया जाता है। उसके बाद में बात करते हैं अधातुओं की चालकता के बारे में। तो अधातुएं विद्युत तथा ऊष्मा की कुचालक होती है। अधातु होती है वह विद्युत तथा ऊष्मा की कुचालक होती है। एक अपवाद है, कार्बन का अपरूप हीरा ऊष्मा का सुचालक होता है, कार्बन का अपर रूप ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है। उसके बाद में बात करते हैं धातुओं के रासायनिक गुणधर्म। किसके बारे में? धातुओं के रासायनिक गुणधर्म के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों धातुओं का वायु में दहन, धातुओं का वायु में दहन के बारे में बात करते हैं। तो वह रासायनिक प्रक्रम जिसमें पदार्थ ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके ऊष्मा देते हैं उसे दहन कहलाता है। वह क्या कहलाता है? दहन कहलाता है। या अगला पॉइंट देखते हैं, सामान्यतः धातुओं का वायु में दहन चमकदार ज्वाला के साथ होता है तथा लगभग सभी धातुएं ऑक्सीजन के साथ मिलकर संगत धातु के ऑक्साइड बनाती है। क्या करती है? संगत धातु के ऑक्साइड बनाती है, जिसमें धातु प्लस ऑक्सीजन क्या बनाते हैं? धातु ऑक्साइड बनाते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कि जब कॉपर को वायु की उपस्थिति में गर्म किया जाता है तो यह ऑक्सीजन के साथ मिलकर काले रंग का कॉपर सेकंड ऑक्साइड बनाता है। क्या करता है? यह कॉपर ऑक्साइड बनाता है। किसके साथ मिलकर? ये ऑक्सीजन के साथ मिलकर काले रंग का कॉपर ऑक्साइड बनाता है। उसके बाद में बात करते हैं धातु ऑक्साइडों के गुणधर्म। क्या करते हैं? धातु ऑक्साइडों के गुणधर्म के बारे में जानें तो सामान्यतः धातु ऑक्साइडों की प्रकृति क्षारकीय होती है। किस प्रकार की होती है? क्षारकीय होती है। और ऑक्साइडों की प्रकृति क्षारकीय होने का तात्पर्य इनके अम्लों से क्रिया करके लवण तथा जल प्रदान करने से होता है। किससे होता है? जल प्रदान करने से होता है। लवण तथा जल प्रदान करने से होता है। लेकिन एल्यूमिनियम ऑक्साइड, जिंक ऑक्साइड जैसे कुछ धातु ऑक्साइड अम्लीय तथा क्षारकीय दोनों प्रकार के व्यवहार प्रदर्शित करते हैं। इस प्रकार से अम्ल तथा क्षारक के साथ एल्यूमिनियम ऑक्साइड निम्न प्रकार से अभिक्रिया करती है। अब बात करते हैं उभयधर्मी ऑक्साइड के बारे में। तो ऐसे धातु ऑक्साइड जो अम्ल तथा क्षारक दोनों से अभिक्रिया करके लवण तथा जल प्रदान करते हैं उन्हें उभयधर्मी ऑक्साइड कहलाते हैं। वे क्या कहलाते हैं? उभयधर्मी ऑक्साइड कहलाते हैं। जैसे धातुओं की ऑक्सीजन के साथ अभिक्रियाशीलता देखते हैं तो दोस्तों धातुएं ऑक्सीजन के साथ विभिन्न प्रकार से अभिक्रियाशीलता प्रदर्शित करती है, जिसमें पोटेशियम तथा सोडियम जैसी कुछ धातुएं इतनी तेजी से अभिक्रिया करती है कि खुले में रखने पर आग पकड़ लेती है। पोटेशियम तथा सोडियम जैसी कुछ धातुएं इतनी तेजी से अभिक्रिया करती है कि खुले में रखने पर यह क्या कर लेती है? आग पकड़ लेती है। और सिल्वर एवं गोल्ड अत्यंत अधिक ताप पर भी ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं। सिल्वर और गोल्ड ये क्या होते हैं? अत्यधिक ताप पर भी ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं। उसके बाद में बात करते हैं तो सामान्यतः सामान्य तापमान पर मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक, लेड आदि जैसी धातुओं की सतह पर ऑक्साइड की पतली परत छड़ जाती है और ऑक्साइड की ये जो परत होती है ये धातुओं को पुनः ऑक्सीकरण अर्थात ऑक्सीजन से क्रिया से सुरक्षित रखती है। उसके बाद में बात करते हैं तो गर्म करने पर आयरन का दहन नहीं होता है। गर्म करने पर क्या होता है? आयरन का दहन नहीं होता है। लेकिन जब बर्न, बर्नर की ज्वाला में लोह चूर्ण डालते हैं तो वह तेजी से जलने लगता है। क्या होने लगता है? तेजी से जलने लगता है। अब बात करते हैं धातुओं की जल के साथ अभिक्रिया। तो दोस्तों जल के साथ अभिक्रिया करके धातुएं हाइड्रोजन गैस तथा धातु ऑक्साइड उत्पन्न करती है और कुछ धातु ऑक्साइड जल में घुलनशील होते हैं जो जल में घुलकर धातु ऑक्साइड का धातु ऑक्साइड क्या करते हैं? प्रदान करते हैं। लेकिन सभी धातुएं जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है। सभी धातुएं क्या नहीं करती है? जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है। तो इस प्रकार से दे रखा है। उसके बाद में बात करते हैं, अब अपन बात करने वाले हैं किसके बारे में? धातु की अम्लों से अभिक्रिया के बारे में। तो धातुएं अम्लों के साथ अभिक्रिया करके संगत लवण तथा हाइड्रोजन में क्या करती है? हाइड्रोजन गैस प्रदान करती है। धातु अम्लों के साथ क्या करती है? अभिक्रिया करके संगत लवण हाइड्रोजन लवण तथा हाइड्रोजन गैस प्रदान करती है। उसके बाद में सोडियम तथा पोटेशियम धातुएं अम्लों के साथ अत्यधिक तीव्रता से क्रिया भी करती है। क्या करती है? अत्यधिक तीव्रता से क्रिया करती है। लेकिन नोट लगा के लिखना है आपको क्या? धातुएं नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित नहीं करती है। क्या लिखना है? धातुएं नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित नहीं करती है। उसके बाद में लिखना है क्योंकि एच एन ओ थ्री एक प्रबल ऑक्सीकारक है जो उत्पन्न एच टू को ऑक्सीकृत करके जल में परिवर्तित कर देता है एवं स्वयं नाइट्रोजन के किसी ऑक्साइड में अपचयित हो जाता है। लेकिन मैग्नीशियम एवं मैंगनीज तनु अतितनु एच एन ओ थ्री के साथ अभिक्रिया करके एच टू गैस उत्सर्जित करते हैं। तो इस पॉइंट को आपको लिख लेना है नोट लगा के।
तो दोस्तों अब बात करते हैं विद्युत अपघटनी परिष्करण के बारे में। तो copper, zinc, tin, nickel, silver, gold आदि अनेक धातुओं का परिष्करण विद्युत अपघटन द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? विद्युत अपघटन के द्वारा किया जाता है। इस प्रक्रम में अशुद्ध धातु को एनोड तथा शुद्ध धातु की पतली परत को कैथोड द्वारा बनाया जाता है। किसके द्वारा बनाते हैं? कैथोड के द्वारा बनाते हैं। अधातु को एनोड तथा शुद्ध धातु की पतली परत को कैथोड बनाया जाता है। उसके बाद में बात करते हैं तो धातु के लवण विलयन का उपयोग विद्युत अपघट्य के रूप में होता है। किसके रूप में होता है? विद्युत अपघट्य के रूप में होता है। अगले पॉइंट पर देखें तो विद्युत प्रवाह करने के पश्चात एनोड में अशुद्ध धातु विद्युत अपघटन में घुल जाती है। किसमें घुल जाती है? विद्युत अपघटन में घुल जाती है तथा उतनी ही मात्रा में शुद्ध कॉपर विद्युत अपघट्य से कैथोड पर निक्षेपित होती है। बात करें अगले पॉइंट पर तो अविलेय अशुद्धियाँ एनोड तली पर निक्षेपित होती है, जिन्हें एनोड पंख कहते हैं। ये पॉइंट ध्यान रखना है। अविलेय अशुद्धियाँ एनोड तली पर निक्षेपित होती है और इन्हें एनोड पंख के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। Thank you.